नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। साथियों, मैंने जो RIR, Desi और Sonali के चूजे लाए थे उनका ये 21 नंबर दिन है और ये रात का समय है। और 21 नंबर दिन में मैं इन चूजों को तीसरा वैक्सीन देने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं ये वैक्सीन फ्रीज से निकाल लेता हूँ। साथियों, मुर्गियों को जो भी वैक्सीन दिया जाता है उसे हमेशा फ्रीज में ठंडा करके रखना होता है। इन वैक्सीनों को अगर हम बाहर निकाल कर रखते हैं तब ये वैक्सीन ख़राब हो जाते हैं। मैं अभी चूजों को जो वैक्सीन देने वाला हूँ वो वैक्सीन चूजों के एक आंख में भी दिया जाता है, नहीं तो पानी में मिलाकर भी उन्हें पीने के लिए दिया जाता है। अब मैं ये वैक्सीन पानी में मिलाकर उन्हें पीने के लिए देने वाला हूँ। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि अगर हम वैक्सीन पानी में मिलाकर चूजों को पीने के लिए देते हैं तब हमें उस पानी में दूध का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। आप लोग देख सकते हैं मैं अभी पाउडर दूध पानी में मिला रहा हूँ। वैक्सीन के साथ दूध मिलाकर इसलिए चूजों को पीने के लिए दिया जाता है क्योंकि वैक्सीन पीने के बाद चूजे कमज़ोर हो जाते हैं और उन्हें एनर्जी देने के लिए, उन्हें शक्ति देने के लिए ये दूध दिया जाता है। मैंने ये पाउडर दूध पानी में अच्छे से मिला दिया है। अब मैं यहाँ वैक्सीन मिक्स करने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं मेरे हाथ में ये वैक्सीन है। 21 नंबर दिन में मैं चूजों को जो वैक्सीन देने वाला हूँ उसका नाम है F1 vaccine. इसे रानीखेत वैक्सीन भी कहा जाता है, F1 vaccine भी कहा जाता है, लसोटा वैक्सीन भी कहा जाता है। पाँच से लेकर सात दिन में हम जो वैक्सीन चूजों को देते हैं वही वैक्सीन हमें 21 नंबर दिन में भी उन्हें देना होता है। पाँच से लेकर सात दिन में ये वैक्सीन चूजों के एक आंख में दिया जाता है। पाँच से लेकर सात दिन में हमें ये F1 vaccine पीने के लिए उन्हें नहीं देना है, उन्हें एक आंख में ही देना है, क्योंकि तब उस समय चूजे बहुत ही छोटे होते हैं। और उसके बाद आप लोग जो भी वैक्सीन चूजों को देते हैं वो वैक्सीन आप लोग उनके एक आंख में भी दे सकते हैं, नहीं तो पानी में मिलाकर भी उन्हें पीने के लिए दे सकते हैं। पर आप लोगों को एक बात हमेशा ध्यान देना है, फास्ट वैक्सीन हमेशा चूजों के एक आंख में ही देना है। ये वैक्सीन जो है ये पाउडर के रूप में होता है और जब हम ये वैक्सीन खरीदते हैं तब हमें इस तरीके के वाटर भी फ्री दिया जाता है और इस वाटर को हमें इस पाउडर के साथ मिलाना है और इसे हमें अच्छे से मिलाकर ही चूजों को देना है। मेरे पास अभी लगभग 200 चूजे हैं और 200 चूजों को मैं 200 डोज ये वैक्सीन देने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं ये जो शीशे हैं ये 100 डोज का है। मैं और एक शीशे निकाल के यहाँ मिक्स करूँगा। आप लोग देख सकते हैं मैं अभी ये वैक्सीन अच्छे से मिला रहा हूँ। इसे हमें बिल्कुल धीरे-धीरे मिक्स करना है। अगर हम इसे ज़्यादा ज़ोर से मिक्स करते हैं तब ये वैक्सीन ख़राब हो जाता है। आप लोग देख सकते हैं मैंने ये वैक्सीन पानी में मिला दिया है।
ये वैक्सीन अभी बिल्कुल तैयार हो गया है। अब मैं ये चूजों को देने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं मैंने ये वैक्सीन चूजों को दे दिया है और ये चूजे अभी बहुत ही अच्छी तरीके से और फटाफट ये वैक्सीन पी रहे हैं। ये सभी चूजे इस तरीके से बहुत ही तेज़ी से और जल्दी जल्दी में ये वैक्सीन इसलिए पी रहे हैं क्योंकि ये सभी चूजे दो घंटे से प्यास में हैं। वैक्सीन देने के दो घंटे पहले ही मैंने अपने फार्म से ड्रिंकर हटा दिया था, उन्हें प्यास में रखा था। उन्हें मैंने सिर्फ फीड खाने के लिए दिया था। दो घंटे तक मैंने उन्हें पानी पीने के लिए नहीं दिया था। ये वैक्सीन जो है फ्रीज से निकालने के बाद बाहर सिर्फ आधे घंटे तक ही काम करता है। ये वैक्सीन हमें आधे घंटे में ख़त्म करना होता है और इसलिए मैंने ये नुस्खे अपनाया है। जब भी मैं इन्हें वैक्सीन पानी में मिलाकर देता हूँ तब मैं वैक्सीन देने के दो घंटे पहले ही अपने फार्म से ड्रिंकर हटा देता हूँ, उन्हें फीड खाने के लिए देता हूँ। तब होता क्या है, फीड खाकर चूजे बहुत ज़्यादा प्यास में होते हैं और जब दो घंटे बाद मैं उन्हें वैक्सीन इस तरीके से पानी में मिलाकर पीने के लिए देता हूँ तब वो फटाफट और तेज़ी से वैक्सीन पी लेते हैं। जब भी हम मुर्गियों को वैक्सीन देते हैं तब वैक्सीन देने के एक दिन पहले, वैक्सीन देने के दिन और वैक्सीन देने के दूसरे दिन कुछ भी मेडिसिन नहीं देना है, सिर्फ प्लेन पानी देना है। एक दिन से लेकर अभी तक मैंने इन चूजों को किस तरीके से देखभाल किया है, क्या-क्या मेडिसिन दिया है, उसके ऊपर एक सीरीज़ बन रही है। और अगर आप लोगों ने पहले के वीडियो मिस कर दिए हैं तो वो वीडियो आप लोग ज़रूर देखिए, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा हुआ है।